अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NOORANI KHABAREN में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, पता नहीं हमारे देश को किसकी नज़र लग गई है। जब से बीजेपी की सरकार आई है तब से पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है। कभी धर्म के नाम पर देश को दंगों में झोंक दिया जाता है तो कभी सीएए और एनआरसी के नाम पर देश में अफरा तफरी का माहौल बना रहता है। 2015 में मोदी जी ने कहा था कि मैं देश के लिए इतना भाग्यशाली हूं कि पेट्रोल और डीजल के भाव भी कम हो गए हैं। उस पर भी विपक्ष को जलन हो रही है कि भाई ये मोदी तो बड़ा भाग्य वाला है। अब मोदी जी आपके भाग्य को क्या हो गया? जब से आप आए हो ऊपर वाला भी नाराज है। कुछ तो आपकी गलतियों और आपके सिपह सलारों की नासमझी के कारण है, लेकिन देश में माहौल बिगड़ा रहता है। और अब तो ऊपर वाला भी इतना नाराज है कि इसने corona जैसी बीमारी भेज दी है। और उसके बाद आपने हर मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे के दरवाजे भी बंद कर दिए, क्योंकि आपके भक्त कहते थे कि मोदी है तो मुमकिन है। शायद आपका गुरूर ऊपर वाले को पसंद नहीं आया और उसने भूकंप और अभी जो बंगाल और उड़ीसा में तूफान आया है, ऐसी नई नई परेशानियां आ रही हैं जो कभी किसी ने ना ही देखी थी और ना ही कभी सुनी। ये टिड्डियों का दल पिछली बार तो दिल्ली से बाहर ही चला गया था, पर इस बार ये टिड्डियों का दल गुड़गांव तक पहुंच गया है और किसी भी समय दिल्ली में प्रवेश कर सकता है, जिसे देखते हुए आज दिल्ली में सरकारी मीटिंगें भी चलती रही और इस tiddi dal से मुकाबले के लिए सारी तरकीबें आजमाई जाएंगी, जिसमें थाली बजाने से लेकर डीजे बजाने तक के सारे काम होंगे, जिसे देखते हुए दिल्ली सरकार ने किसानों को भी सावधानी बरतने के लिए कहा है और लोगों को भी पेड़ पौधों को घर के अंदर रखने को कहा गया है। दिल्ली के सभी लोग दुआ कर रहे हैं कि इस बार भी ये टिड्डियों का दल बाहर से ही बाहर निकल जाए। आमीन।
ड्राइवर हॉर्न पे हॉर्न दे रहा है, लेकिन टिड्डी आगे से हट नहीं रही है। इतनी टिड्डियां लाइफ में पहली बार देखी है।
तेज ले जाता ना गाड़ी, चपेट लेने सबने।
बस यही कह सकते हैं कि मोदी है तो मुमकिन है। और आखिर में अल्लाह ताला से ये भी दुआ करते हैं कि हमारे मुल्क को हर परेशानी से महफूज रखे, आमीन। नाजरीन, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और आप हमारे चैनल NOORANI KHABAREN पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में दिए घंटी के निशान को दबा दें ताकि आने वाली नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। नाजरीन, अगर आपकी कोई शिकायत या सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अल्लाह हाफिज़।